अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
राम राम जी, मैं आपका अपना gulzaar chhaniwala. आप सबसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई इंसान अपनी मेहनत से काम कर रहा है, अपनी रोजी रोटी चला रहा है, तो लोगों को क्या दिक्कत होती है उस चीज़? चलिए, मुझसे दिक्कत होती है, माना कि इन चीज़ों के साथ ये चीज़ें आती है, मगर हर बार परिवार पर जब बात आती है तो बुरा लगता है। इससे पहले भी जब भी अटैक हुआ है, फैमिली पर ही हुआ है, घर पर होता है, मैं बाहर होता हूँ। अब भी मैं दिल्ली था, तब पीछे से घर पे फायरिंग हुई है। मैं ये चीज़ें समझ नहीं पा रहा हूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है। मैं कोई गलत नहीं बोलता गाने में, ना मैं किसी को पर्सनली कुछ बोलता हूँ, फिर भी मेरे साथ ऐसा होता है, पता नहीं क्यों, मुझे समझ नहीं आता। मुझे इस वक्त आप सबके प्यार की ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत है। और अगर किसी को दिक्कत है तो मुझे आकर बोले, फेस टू फेस मुझे आकर बोले। मुझे मारना भी है तो आके एक बार मार जाए भाई, बात खत्म हो। ये बार बार फैमिली को ऐसे टॉर्चर करना मुझे नहीं पसंद, ना ही मुझे पसंद। क्या मैं सच में अब नर्वस हूँ क्योंकि मुझे नहीं समझ आ रहा मैं क्या करूँ। आगे भी कोई कलाकार आते हैं, पहले भी यही डर रहता था कि कल को नाम हो गया तो इंडस्ट्री में ऐसा ही रहता है, दबा दिया जाता है। हिम्मत करके, मेहनत करके पापा को तसल्ली दिलाई कि ऐसा कुछ नहीं होगा मेरे साथ, ज़रूरी नहीं यार किसी के साथ हो। मगर आज जब देख रहा हूँ तो उनसे नज़रें भी नहीं मिला पाता हूँ मैं, क्योंकि मैंने उनको भी ख़तरे में डाल दिए खुद की इस कलाकारी के चक्कर में। पहले माफिया गानों के लिए मुझे बोला जाता था कि माफिया गानों से माहौल ख़राब कर रहा है तू, तो मैंने बंद कर दिए। मैंने किसान पर गाया, मैंने भोले बाबा के लिए गाया, मैंने माफिया बंद, जबकि मैं वो मेरा जोनर था, उससे मेरा ग्राफ भी ख़राब हुआ। पर मैंने कहा कोई बात नहीं, परिवार को कुछ नहीं होना चाहिए, मैं ऐसे कर लूँगा। मगर फिर दोबारा फिर वही चीज़, जब परिवार पर बात आती है ना, इंसान डर जाता है। ऐसा ही मैंने पहले भी बताया, दूसरी बार अब की बार मैं हाथ जोड़ रहा हूँ आपके आगे कि जो भी है ये, आप मुझसे फेस टू फेस मिलिए और बात कीजिए। अगर आपको मुझसे दिक्कत है तो हम्म, मुझे कर दीजिए जो करना है, मेरे परिवार पर बार बार मत कीजिए। इससे अगर मेरे परिवार को कल को कुछ हो जाता है, मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा।
बाकी गाने तो आते जाते रहते हैं, कलाकारी से पहले परिवार है मेरे लिए। और मैं इंडस्ट्री से भी इस चीज़ का जवाब मांगता हूँ कि मेहनत करके खाना क्या गलत है। हम कभी पहले होता था गानों में गलत बोला जाता था, लड़कियों को नचाया जाता था, मैं ऐसा कुछ नहीं करता। मैं फैमिली बेस्ड सॉन्ग बनाता हूँ हमेशा, बच्चे सुनते हैं मुझे, और फिर भी मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है, मुझे नहीं समझ आ रहा ऐसा क्यों हो रहा है। और इस वजह से मैं पिछले तीन महीनों से मेरी चीज़ें बिगड़ी हुई थी, मैं डिप्रेशन में था, मैंने किसी को कुछ नहीं बोला, मैं बोल ही नहीं पा रहा था। मेरे गाने लेट होना टाइम पर, वरना मैं ऐसा नहीं था। बस ये जो दबाव है ना, ये मेंटली टॉर्चर नहीं सहन होता मुझसे। आप लोग, आपके भरोसे बैठा हूँ मैं बस, बाकी मैं कोई बड़ी बैग लेके नहीं आया था पीछे से। बस आप लोगों के प्यार से। और अब जब गाड़ी वाला भी हो तभी आप लोगों ने हौसला दिलाया, भाई कुछ नहीं होता, हम आपके साथ हैं, तो मैं चीज़ें कंटिन्यू करता रहा। मैंने कहा कोई बात नहीं, जब साथ है मेरे सब तो मुझे क्यों डरना। मगर जब मेरे अपने ही मुझे छोड़ चुके हैं आज, मैं क्या करूं, आज अकेला पड़ गया हूं मैं, मेरे साथ वाला कोई साथ नहीं है मेरे।
Audio Jungle.